श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय माता पार्वती। माता पार्वती की कृपा आप पर और हम पर सदा सर्वदा बनी रहे। आशा करती हूँ कि हरतालिका तीज का व्रत पूजन बहुत ही अच्छे से आप सभी का और हो गया होगा। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि विसर्जन किस प्रकार से किया जाता है। काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे तो विसर्जन का वीडियो थोड़ा लेट हो गया है, बट मैं फिर भी बता देती हूँ कि आपको क्या क्या करना है। तीजा के व्रत से अगले दिन सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में ये विसर्जन कर दिया जाता है। तो सुबह को फिर से पूजन होता है। कोई लोग चार प्रहर की पूजा करते हैं, कोई दो की तो अवश्य रूप से करनी चाहिए, शाम को प्रदोष काल में और अगले दिन सुबह सुबह यानी कि सूर्योदय से पहले चार बजे के आसपास ये विसर्जन किया जाता है। तो देखिए ये बायना जो है वो तो हम पहले ही शाम को बायना जिसको भी आप देते हो अपने किसी भी बड़े को ससुराल पक्ष में, उसको आप बायना दे दें, पैर छू करके आशीर्वाद लें उनका। और उसके बाद में देखिए भोग प्रसाद भी हम वहाँ से उसी समय उठा लेते हैं, बस खीरे को वहीं पर रहने देते हैं। तो देखिए ये जो नारियल है इसे आप बघार करके प्रसाद के रूप में खा सकते हैं, वितरण भी कर सकते हैं। यदि आप इसको अपनी झोली में लेते हैं, अपने पल्लू में लेते हैं इस नारियल को, तो सिर्फ आपको ये नारियल खाना होता है, नहीं तो आप इसे बघार के परिवार में वितरित कर सकते हैं प्रसाद के रूप में। और जो सिंदूर दान है इससे देखिए सुहाग लिया जाता है। सुबह के समय माता पार्वती से सुहाग की विधि की वीडियो चैनल पे है, आप देख सकते हैं। इसे भी अपने यथास्थान पे रख देते हैं। और जो भी हमने देखिए यहाँ पर पूजा में यहाँ पर जो भी शिव परिवार और ये जो रखा है, तो ये श्रृंगार की जो सामग्री है ना, इनको इनमें से एक एक दो दो चूड़ियाँ भी हम पहन लेते हैं। और जो भी श्रृंगार की सामग्री हमने यहाँ पर भेंट करी है इसमें से थोड़ा सा प्रसाद के रूप में आप ले लेंगे, बाकी आप सुहागन स्त्रियों को दान कर सकते हैं, पंडित जी को दान, पंडितानी को दान कर सकते हैं। और इस तरीके से सुहाग की सामग्री हम यहाँ से हटा लेते हैं। इस प्रकार से माता से आशीर्वाद स्वरूप में ये बहुत ही ज़्यादा प्रभावकारी ये सुहाग का सामान होता है। इसे आप स्वयं भी यूज़ कर सकते हैं और कुछ आप वितरित भी कर सकते हैं और इसमें और ज़्यादा सामग्री मिला करके भी आप वितरित कर सकते हैं। और जो हमने बायना निकाला था ना, उसके ऊपर भी सुहाग की सामग्री ज़रूर रखी जाती है, कुछ ना कुछ दक्षिणा अवश्य रूप से रखें। अब चौकी के ऊपर देखिए यहाँ पर जो खीरा है, खीरे को खा करके ही सबसे पहले जो है खीरे को काटा जाता है, उसके बाद में खीरा खा करके ही व्रत का पारण किया जाता है, उसके बाद में कुछ अन्य भोग प्रसाद ग्रहण किया जाता है। और इसी के साथ में देखिए यहाँ पर जो भी दक्षिणा है इसे आप दान कर दें, दान पात्र में भी आप इसे डाल सकते हैं इस तरीके से इसे भी, या फिर आप जो भी सामग्री आदि दान करें ना श्रृंगार की, उसके ऊपर भी दक्षिणा को रख करके दान कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए जो भी फूल पत्तियाँ आदि होती हैं, ये पान होता है, चाहे तो देखिए पान को आप प्रसाद के रूप में ग्रहण कर सकते हैं, नहीं तो आप विसर्जित कर सकते हैं। और विसर्जन हमें कहाँ करना है, देखिए विसर्जन आप चाहें तो कहीं भी कोई भी ऐसी भूमि हो वहाँ पर आप गड्ढा खोद करके भूमि विसर्जन कर सकते हैं। और जो भी ऑर्गेनिक चीज़ें हैं उन्हें आप चाहें तो किसी भी पवित्र नदी में भी विसर्जित कर सकते हैं। हरितालिका तीज का जो व्रत पूजन है इसमें पार्थिव मूर्तियों का ही विशेष रूप से पूजन किया जाता है और इसका जो विसर्जन है मुख्य रूप से नदियों आदि में ही किया जाता है। जो भी हमारी पार्थिव मूर्तियां होती हैं ना, उनका विसर्जन नदी आदि में ही किया जाता है। नहीं कर सकते हैं नदी के अंदर तो आप घर पर ही किसी भी शुद्ध पात्र में जल भर करके और उसके अंदर आप इन मूर्तियों को डाल दें और वो पानी में घुल जाती है और घुलने के बाद में आप उस पानी को तुलसी के गमले को छोड़ करके किसी भी पौधे में या पौधे की जड़ में, पीपल आदि में या कहीं पर भी अपनी क्यारी आदि में उस जल को दे सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हम इस तरीके से इकट्ठा कर लेते हैं। पार्थिव मूर्तियों का किस तरीके से विसर्जन करना है वो मैंने आपको बता दिया है। कई सारे कमेंट्स आ रहे थे कि इन मूर्तियों का हमें क्या करना होता है। देखिए, प्रत्येक पूजा में जो भी हम मूर्तियाँ आदि बनाते हैं ना, उन सबका विसर्जन सेम इसी विधि से होता है। यदि आप डेली पूजा करते हैं या व्रत पूजन आदि करते हैं ना, तो आपको कुछ चीज़ें होती हैं कि अभ्यास में आ जाती हैं कि इन चीज़ों का हमें क्या करना है। जो भी प्रयोग के योग्य चीज़ें होती हैं ना, उनका हम रीयूज़ कर लेते हैं, प्रयोग कर लेते हैं या वितरित कर देते हैं। जो भी भोग नैवेद्य होता है, यूज़ की चीज़ें होती हैं और इस तरीके की कुछ चीज़ें उन्हें विसर्जित कर दिया जाता है। और अगर आपने जनेऊ आदि चढ़ाए हैं तो आप उन्हें पंडित जी को भी दे सकते हैं या जो भी जनेऊ पहनते हैं उन्हें भी आप दे सकते हैं। तो इस थाली को आप चाहें तो परात आदि में जल भर के उसमें रख दें, तो जितनी भी मूर्तियां हैं वो सब जल में विलीन हो जाएंगी। फिर आप उस जल को तुलसी को छोड़ करके किसी भी गमले में आप दे सकते हैं। और इसके साथ में देखते हैं कि अब हमें कलश का क्या करना होता है। तो देखिए, कलश के का जो जल होता है ना, इस जल को पूरे घर में थोड़ा-थोड़ा छिटका जाता है अपने ऊपर और परिवार के सदस्यों के ऊपर आप इसे छिटकें। और जो भी हम इसमें पात्र यूज़ करते हैं, दिया यूज़ करते हैं या फिर हम कलश यूज़ करते हैं, उसे आप दोबारा से पूजा के प्रयोग के लिए धुल करके प्रयोग में ले सकते हैं। और ये जो पंच पल्लव हैं ये भी ऑर्गेनिक चीज़ें होती हैं, तो आप इन्हें भी विसर्जित कर सकते हैं, भूमि विसर्जन या फिर आप जल विसर्जन कर लें इस तरीके से। और अब जान लेते हैं कि अनाज जो हम यहाँ पर चढ़ाते हैं उसका हमें क्या करना होता है। तो देखिए, इसके दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप अष्टदल कमल और ये जो कटोरी में हमने चावल भर के रखे इसके अंदर और चावल मिला करके पंडित जी को या फिर किसी भी ज़रूरतमंद को आप दान दे सकते हैं। और अगर थोड़े से चावल हैं तो आप इन्हें चिड़िया आदि को खिला सकते हैं, छत पे या कहीं पर भी डाल दें, वहाँ पर आप खिला सकते हैं। और इस तरीके से देखिए पंचपल्लव का भी हम विसर्जन कर देंगे। और कलश के अंदर जो वस्तुएं निकलती हैं, लौंग, इलायची, सिक्का, सुपारी, हल्दी की गांठ जो निकलती हैं, उनका भी हम विसर्जन करते हैं। सिक्के को हम अपने घर में रख लेते हैं दोबारा से पूजा में प्रयोग में लाने के लिए। और इस तरीके से हमारे कलश का भी विसर्जन हो जाता है। और इसमें देखिए, अगर आप चाहें तो सिक्का, सुपारी और हल्दी की गांठ को दोबारा से भी कलश स्थापना में प्रयोग में ला सकते हैं। और कलश को हम इस तरीके से धुल करके दोबारा से पूजा में प्रयोग के लिए रख लेते हैं। और जो भी आपने यहाँ पर अगर कोई भी पत्थर की या फिर कोई भी तस्वीर आदि रखी है पूजा में, तो आप उसे दोबारा से जल के छींटे दे करके अपनी पूजा स्थल पे रख लें। और जो चुनरी अर्पित करी है उसे भी आप दोबारा से प्रयोग के लिए रख सकते हैं, नहीं तो आप किसी भी कन्या को इसे दान में दे सकते हैं। कन्याएं बहुत ज़्यादा खुश होती हैं यदि हम इस प्रकार से उन्हें कुछ भी भेंट करते हैं। तो इस प्रकार से हमें हरतालिका तीज की चौकी का विसर्जन करना है। तीज के अगले दिन सुबह सुबह भोर में, यानी कि कोई की आवाज़ हमें नहीं सुनाई देनी चाहिए, उससे पहले ही विसर्जन कर दिया जाता है। और देखिए, वैसे तो चार प्रहर में इसमें हवन किया जाता है, लेकिन जब आप सुबह को विसर्जन करेंगे ना तो तब भी हमें हवन अवश्य करना है। शाम को प्रदोष काल में भी हमें हवन ज़रूर करना है। यानी कि चार बारी ना कर सकें रात्रि में तो आप दो बार तो अवश्य रूप से करें। विशेष पूजन शाम को प्रदोष काल में करें और अगले दिन सुबह सुबह भी आप सूक्ष्म पूजन करें, हवन ज़रूर करें, माता से सुहाग लें और इस प्रकार से चौकी का विसर्जन करें। और चौकी का विसर्जन करने के बाद देखिए यहीं चौकी के पास ही बैठ करके आप खीरा खीरा खा सकते हैं, लेकिन उससे पहले हाथ में कुछ अक्षत पुष्प लेकर के जो भी हमारी पूजा है, जो भी हमारी पार्थिव मूर्तियाँ हैं ना, उनके ऊपर आप उन्हें वार करके उनके ऊपर अवश्य रूप से छिड़क दें और प्रार्थना करें कि हे हे गौरी गणेश, हे वरुण कलश देव, हे भोलेनाथ, हम, हमने अपनी हरतालिका पूज के, पूजन के हेतु आप सभी का आह्वान किया था। अब आप देखिए सूक्ष्म रूप में हमारे हमारे परिवार के ऊपर आशीर्वाद बनाए रखें, परंतु इस रूप से आप अपने लोक को पधारें। इस तरीके से चौकी को आप हिला करके उसके बाद ही ये सारी प्रक्रिया आप करें चौकी के विसर्जन की। इस वस्त्र को चाहे तो आप दान भी दे सकते हैं या फिर आप इसे धुल करके दोबारा से भी पूजा में प्रयोग में ला सकते हैं। तो इस तरीके से हरितालिका तीज के चौकी का विसर्जन किया जाता है। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें और कॉमेंट बॉक्स में जय पार्वती मैया की आप अवश्य लिखें। राधे राधे, जय हो पार्वती मैया की।